Case studies का सबसे अच्छा तरीका यही है कि हम अपने एक्यूमेन को डेवलप करें, कुछ कुछ हम चीज़ें पढ़ लें, उसके बाद हम बार बार उसकी प्रैक्टिस करें, आंसर राइटिंग करें। जितनी ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे उतनी हमारी Case Studies अच्छी हो पाएंगी। तो Case Studies के लिए हम कोई बुक तो रेफ़र नहीं कर सकते, और इवन एथिक्स के पेपर के लिए भी इंग्लिश मीडियम में एक लेक्सिकॉन की बुक ज़रूर आती है जो थोड़ा बहुत हेल्पफुल हो सकती है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि किसी भी बुक में। तो इसमें हमें क्या करना है, इसकी तैयारी के लिए आप एथिक्स उसका सिलेबस उठाइए एथिक्स का, और एक एक टॉपिक की केवल डेफिनेशंस को इन नेट से सर्च कर लीजिए। तो मैंने ये स्ट्रेटजी फॉलो करी थी कि आप इस जो उसकी डेफिनेशंस हैं उन्हें आप नेट से नोट कर लीजिए, तो आप हमारी अंडरस्टैंडिंग बन जाती है। सपोज़ इमोशनल इंटेलिजेंस है, ऑब्जेक्टिविटी क्या होता है, ऑनेस्टी क्या है, इंटीग्रिटी क्या है और ट्रांसपेरेंसी क्या है। यदि हम इनको हम इनको समझते तो हैं, हर कोई जानता है कि अच्छा ऑनेस्टी है, इंटीग्रिटी है, लेकिन यदि मैं इस पे कुछ सब लिखने को बोल दें तो शायद हम नहीं लिख पाते। तो हमें करना क्या है कि हम एक लेक्सिकॉन की बुक पढ़ लें और साथ में जित जो हमारा सिलेबस है उस सिलेबस को हम टॉपिक वाइज सर्च कर लें इंटरनेट से, और उसकी हम एक कॉपी बना के उसको हम वो कर सकते हैं।